चाहते हैं, उसको कहते हैं साध्य वस्तु। एक साधन, एक साध्य। साधन के द्वारा जहाँ हमको पहुँचना है उसको साध्य कहते हैं। तो हमारे साध्य क्या है? हमारे कौन सा वस्तु प्राप्ति के लिए हम उपासना करते हैं? वहाँ भगवत प्राप्ति नहीं, वहाँ कृष्ण प्राप्ति नहीं, और राधारानी की प्राप्ति नहीं, तो क्या प्राप्ति? ना वो प्रेम प्राप्ति। प्रेम बोले प्रेम क्यों? भगवत प्राप्ति नहीं, भगवत प्राप्ति नहीं तो प्रेम से क्या होता है? बोलते हैं हाँ देखो भगवान अनंत विभु हैं, उनको कौन पार पाया? वो तो अनंत है। अनंत तो कभी को बोधगम्य थोड़ी होने लायक है ना, वो किसी के, के पकड़ में आते हैं कभी, ये तो संभव नहीं है। भगवान किसी के पकड़ में आते नहीं है। लेकिन भगवान कहते हैं देखो हमारी एक दुर्बलता, भगवान के दुर्बलता, वीक पॉइंट है, वीकनेस, भगवान, भगवान का दुर्बलता, ये कोई अद्भुत शब्द ना, भगवान की दुर्बलता, भगवान को वीक पॉइंट है। बोले हाँ भगवान के बड़े सेंसिटिव एक वीक पॉइंट है, बड़ी सेंसिटिव वीक पॉइंट है। <laughs> वो क्या है? बोलते थे प्रेम वश्यता, ये प्रेम में हम वशीभूत हो जाते हैं। ये प्रेम, ये प्रेम हमको बांध लेते हैं, हम अपने भगवत्ता भूल जाते हैं, हम अपने सब कुछ भूल जाते हैं, भूल करके हम भक्त के पीछे पीछे होने का मन करते हैं। भक्त हमारे पीछे नहीं चलते, हम भक्त के पीछे पीछे चलते हैं। क्या करें, हम विवश हो जाते हैं। अस्ति ममंग भगवान मुक्त मुक्ति ददाति स्करिच स्म न भक्ति जोगं। श्रीमद् भागवत महापुराण कहते हैं भगवान तो मुक्ति दे देते हैं, लेकिन ये, ये प्रेमा भक्ति जो है ये नहीं देते हैं। देते नहीं ऐसा नहीं है, बहुत दुर्लभ है, मतलब सहज साध्य नहीं है। साधारण तो भगवान देते नहीं, जब साधन करते हैं तो भगवान उसको तो नाना प्रकार, पहले साधन अवस्था में तो उसको नाना प्रकार तो भौतिक वस्तु पदार्थ भोग्य सामग्री दे करके तो उसको तो बह लेने का कोशिश करते हैं। जब साधन में आते हैं हमको प्रेम चाहिए, हमको दर्शन चाहिए, हमको सेवा चाहिए, तो भगवान क्या करते हैं तो पहले उसको भोग्य पदार्थ देते हैं। लो दृश्यमान भोग्य पदार्थ, जो पदार्थ के पीछे सांसारिक लोग देखो अपने जीवन को समर्पण करके मिलता नहीं है, नहीं मिलेगा नहीं, लेकिन फिर भी देखो तुच्छ भोग्य पदार्थ के पीछे अपने दुर्लभ मानव जीवन को समर्पित करके उसके पीछे जो उपट कर देते हैं अपने जीवन, हैं, फिर जाके वही कर्म प्रभाव, फिर कर्म चक्र में आवर्तित होकर के काल चक्र न जाने कहाँ से कहाँ से कहाँ ले जाता है, फिर जाकर के वही चौरासी लाख जोनि में भ्रमण। ये पुनः पुनः आवर्तन अनादिकाल से ये चल रहा है, लेकिन फिर भी जीव वहाँ पहुँच नहीं पाते हैं। तो जब साधन में आते हैं, साधन गुरु कृपा से जब उनके भीतर साधन चेष्टा भगवत प्राप्ति के लिए इच्छा जागृति होती है तो पहले तो भगवान भोग्य पदार्थ देते हैं। फिर जो भी जिसके अंदर जो भी दुर्बलता है वो भगवान जानते हैं, माया जानती है, उसको ही वस्तु देते हैं। पहले देखते हैं कहाँ तक, फिर ना ये नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए हमको, भोग्य पदार्थ हमको नहीं, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। ऐसा नहीं बोलने से होगा नहीं भाई, मुंह में बोलने से होगा नहीं, परीक्षा में बैठना पड़ेगा, पास करना पड़ेगा। परीक्षा आने दो। परीक्षा कब आती है? जब वो पढ़ाई करते हैं, हमको आगे क्लास जाना है, तो आप परीक्षा तुम पढ़ते ही नहीं तो परीक्षा थोड़ी आएगी उनके लिए। तो परीक्षा क्या, वो पढ़ते ही नहीं, उनको आगे क्लास जाना है नहीं। कोई कहते हैं हमको कितना जन्म जाएगा ना जाने, कोई ठिकाना नहीं है, इस जन्म में थोड़ी भगवत प्राप्ति होगी, हम इतना पापाचार्य है, ऐसे हैं तैसे हैं, ऐसे ही एक निश्चिंतता, ऐसे ही एक भावना लेकर के दुर्बलता को पोषण करके, अपने को संकुचित करके, एक संकीर्णता भावना में इसमें आबद्ध होकर के वो अपने को सोचते हैं हमारे द्वारा कुछ होने वाला है ही नहीं। ये बहुत विघातक है। ऐसे भावना कभी किसी अवस्था में साधक के कोई भी स्थिति हो, चाहे कितने भी हीन से हीनतम दशा हो, लेकिन किसी भी अवस्था में ऐसे दुर्बलता को कभी किसी भी अवस्था में प्रश्रय नहीं देना चाहिए। ये बहुत विघातक है। पहली विघातक है, हम बहुत पापाचारी हैं, अभिचारी व्यभिचारी, हमारे द्वारा भगवत प्राप्ति अरे बहुत दूर, वो कहाँ है, हमारा मन कहाँ है, हम कहाँ है, अरे कहाँ है, कौन साधन के द्वारा कब वो भगवत प्राप्ति करने में समर्थ है? इतना समर्थ भगवान कब दिया है? कौन शास्त्र कहा है जो साधक चेष्टा, साधक अपने साधन चेष्टा के द्वारा वो भगवत प्राप्ति करने में समर्थ है? कौन कहा, कौन शास्त्र कहा? ईश्वर सर्वभूतानां हृदय तिष्ठति भ्रमयान सर्वभूतानि जंत्ररूढ़ानि मायया। भगवान सबके भीतर रह करके यंत्र पुतला जैसे नचा रहे हैं। क्या करेंगे जी? हुँ? क्या करेंगे? इतना सत, इतना शादी, इतना दिया नहीं है भगवान जीव में, जो अपने निज चेष्टा के द्वारा उस संसार बंधन से मुक्त होकर के भगवत प्राप्ति करके संसार चक्र से मुक्त होकर परम आनंदमय आनंद धाम प्राप्त करने में समर्थ हो सकता है। इतना है नहीं।
तो क्या करेंगे? बोले करने का एक ही है, तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परं शांति स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम। अर्जुन तो सर्वत भाव से उनके शरणागत हो जाओ, बस। फिर उनके तत्प्रसादात, तुम्हारी चेष्टा से नहीं, तत्प्रसादात उनकी कृपा से तुम परम शांति पद तुम प्राप्त करोगे, है ना। जीव में है नहीं तो क्या, कौन सा, कौन सा चेष्टा के द्वारा कब तुमने प्राप्त किया है? तो ये अभिमान छोड़ो। तो क्या उपाय क्या है? बोले उपाय नहीं, उपाय एक ही है, तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परं शांति स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम। तुम सर्वत भाव से, कायमन वचन से उनके शरणागत हो जाओ, फिर उनकी कृपा से तुम प्राप्त करोगे। जब तक तुम्हारे अभिमान अहंकार है, मैं कुछ कर सकता हूँ, तब तक जाकर के तो शरणागति होती नहीं है। भगवान तब देखते हैं तमाशा, जब देखते हैं हमारे द्वारा कुछ होने वाला है ही नहीं, बहुत कोशिश करके भी कुछ हो नहीं सकता है, तब जीव थक जाता है। फिर जा करके प्रभु रक्षा करो, रक्षा करो, हे करुणामयी राधा रानी रक्षा करो, रक्षा करो, हमको रक्षा करो, तुम कृपा करके हमको इस संसार सागर से तुम्हारे प्रेम सान्निध्य प्राप्त करके हमको कृतकृत्य करो। हम अपने साधन चेष्टा के द्वारा अनंत काल में भी हम तुम्हारे चरण कमल प्राप्त करने में समर्थ नहीं हो सकते। तभी जा करके तब ये आरती उत्कंठा व्याकुलता फिर जा करके उसका हृदय ग्रासित हो जाता है। एक अद्भुत व्याकुलता उत्कंठा साधन चेष्टा से जब होती नहीं तो कृपा शक्ति आकर के साधक को अनुगृहित करते हैं, वो करुणा शक्ति। तो साधन चेष्टा करके जब साधक हर तरह से थक जाते हैं, जब देखते आप अपने द्वारा अपने चेष्टा के द्वारा होना संभव नहीं, तब जाके आती है प्रार्थना। तब प्रार्थना आगे थोड़ी आती है, तभी तो पहले साधन चेष्टा खूब करेंगे, खूब तप करेंगे, जप करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, ऐसा करेंगे, ऐसा व्रत करेंगे, अनुष्ठान कर, ठीक है, अच्छा है, सुंदर है, मंगलमय है, लेकिन एक स्थिति में जा करके वहाँ सिर्फ आरती उत्कंठा, छाती पीटना और हाहाकार, तभी जा करके वो करुणा धारा करके साधक को स्नात करते हैं, उसका हृदय को भावधारा में करुणा धारा से प्रवाहित कर देते हैं, उनको स्नात करा दी कर देते हैं, वो कृतकृत्य हो जाते हैं। ऐसे एक कृपा साध्य है।
है ना? तो साधक किसी अवस्था में भजन कम हो, वो भी अच्छा है। भजन नहीं हो, वो भी अच्छा है। लेकिन खबरदार, मन में ये दुर्बलता को कभी प्रश्रय नहीं देना, जो हम पर कृपा न होगी, हमारे इस जन्म में हम भगवत प्राप्ति नहीं कर पा कर सकते, क्योंकि हमारे उतना शक्ति नहीं, सामर्थ्य नहीं, योग्यता नहीं, अधिकार नहीं, संस्कार नहीं, हमारे सुकृति नहीं। ऐसे ऐसे कोई शास्त्र में कहा नहीं, जो ऐसे जो जीव है, वो भगवत कृपा प्राप्त करने में समर्थ नहीं है। ऐसा कोई शास्त्र कहा नहीं, बल्कि शास्त्र पुकार पुकार के कहते हैं, कौन तो प्रतिजानी न में भक्ता प्रणश्यति। मेरे शरणागत भक्त कभी नष्ट नहीं होता है। कैसे शरणागत? उपिचित सुदुराचार। सामर्थ्य, संस्कारी, योग्यता संपन्न, सब समस्त प्रकार अपराध वर्जित, पाप ताप रहित, शुद्ध, निर्मल तपस्वी, ऐसे साधक के लिए नहीं कहा गया है। ये जो शब्द कौन तो प्रतिजानी न में भक्त प्रणश्यति, ये ऐसे भक्त के लिए योग्यता संपन्न, शुद्ध, सुंदर, निर्मल, ऐसे भक्त के लिए कहा नहीं गया। यहाँ भगवान कहते हैं अति अपिचित सुदुराचार, ऐसे अति दुराचारी जो सुदुराचारी माने साधारण दुराचारी नहीं, अति दुराचारी। ऐसे अगर वो भगवत शरणागत हो जाते हैं, भगवान उनके लिए कहते हैं मैं उसको नष्ट होने नहीं देता हूँ। तो हमारे लिए भाई ऐसे शब्द आता ही नहीं, जो हमको प्रभु कृपा नहीं करेंगे। भाई हम ऐसे दुर्बल, ऐसे क्षीण आशा लेकर के हम क्यों मरेंगे भाई? जब शास्त्र ऐसा कहीं कहीं नहीं है जो तुम तुम्हारे अधिकार नहीं, योग्यता नहीं, तुम्हारे सामर्थ्य नहीं, तुम्हारे संस्कार नहीं, तुम ऐसे आशा मत करो। तो भाई हम छोटा आशा क्यों करेंगे? हम आशा करेंगे इसी जन्म में हम अवश्य ठाकुर जी की कृपा प्राप्त करेंगे ही। तो बोलेंगे किस बल पर, कैसे भाई, कौन सा साधना के बल पर, कौन सा तपस्या के बल पर, कौन सा शुद्धाचार के बल पर, क्या तुमने स्वीकृति किया, हाँ, कौन कौन तुमने कितना इतना अश्रु बहाया, कौन सा कष्ट स्वीकार किया तुमने जो इतने सहज आशा करते हो इसी जन्म में हमको कृपा करेंगे। बोले ना, ओ भक्त वत्सल, ओ दीनबंधु, ओ दीननाथ, ओ पतित पावन, ओ जगतपति, शरणागत वत्सल, हम शरणागत है, हमको कृपा करेंगे ही, ऐसे आशा। इसीलिए कभी दुर्बलता प्रश्रय नहीं देना चाहिए। दुर्बलता साधक के लिए बहुत विघातक। भजन नहीं हो वो भी अच्छा है, लेकिन दुर्बलता साधक को भजन जीवन से हटा करके संसार चक्र में ले जाने में समर्थ है। जब देखते हैं हमको साधन के दर्द होगा ही नहीं, इस जन्म में होगा नहीं, तो यार बचेगा कैसे? बचने के लिए उसका उपाय क्या है?
तो जाकर के बस सहज सरल ये भोग्य पदार्थ दृश्यमान शब्द स्पर्श रूप रस गंध भौतिक पदार्थ ये स्वाभाविक को जीने के लिए उसका कोई आधार नहीं ना तो ऑटोमेटिकली तो विषय में उसका मन आकृष्ट हो जाता है। साइकोलॉजी जब भजन में आनंद नहीं मिलता है तो क्या करेगा उसका बस देगा, क्योंकि वो आनंद सत्ता है ना, आनंद सत्ता होने के कारण उसको हर समय आनंद चाहिए, कैसे भी आनंद चाहिए। एक दुष्ट से दुष्ट व्यक्ति, गरीब, दुखी, नाना प्रकार हर तरह से क्लिष्ट, दुखी, तो क्या करते हैं? आनंद बिना रह नहीं सकता है तो शराब पीते हैं, कैसी भी चोरी डकैती करके शराब पीते हैं, कुकर्म करते हैं। क्यों? आनंद चाहिए उसको, जीने का आधार। वो जानते नहीं इसमें आनंद तो है नहीं, और वो तो संसार चक्र में और जाएगा। लेकिन क्या करेगा, ये जीव का स्वभाव है, आनंद बिना जीव जी नहीं सकता है, चाहिए आनंद। इसीलिए तो जब हमको भगवत भजन में आनंद नहीं मिलता है तो स्वाभाविक हमको वो आकर्षण कभी कभी वो मोहित होकर के कभी कभी पीछे मुड़ के देखना शुरू करते हैं, बार बार मुड़ मुड़ के देखते हैं। मुड़ मुड़ के देखना नहीं चाहिए, अवश्य कृपा करेंगे ही, ये धारणा लेकर तुम बैठे रहो, अवश्य कृपा करेंगे, है ना।
अब हम अपने संस्कार के कारण तीव्र साधन कर नहीं पा रहे तो शरणागत कैसे हो सकते हैं?
साधना शरणागति इसको दोनों में तो
बाबा तीव्र साधन जब करके हार जाएँगे तभी तो अंदर से पुकार आएगा, शरणागति भी आएगी। तभी हम तीव्र साधन ही कर नहीं पा रहे तो शरणागति कैसे आ सकती है?
शरणागति जब शरणागति होती है, जब साधक देखते हैं हमारे अहंकार के द्वारा, क्षुद्र अहंकार के द्वारा, ये जो कर्म चेष्टा के द्वारा हम वो कृपा प्राप्त करने में समर्थ नहीं है, तो साधक के अंदर एक व्याकुलता, उत्कंठा आती है। ये होना चाहिए। शरणागति, शरणागति क्या है? शरणागति अपने अहंकार को नष्ट कर देना, अहंकार अपनी इच्छा को भी समाप्त कर देना, इच्छा को भी भगवत इच्छा से मिलाना है, अपनी इच्छा नहीं। जो हो रही है तुम्हारी इच्छा, जो हो हुई है तुम्हारी इच्छा, जो होगी तुम्हारी इच्छा। शरणागति इतना सहज चीज नहीं है। शरणागति सबसे कठिन साधना। एक बार एक बड़ी नदी है, उसमें पार लगाना बहुत समय लगता है, कई घंटा लगता है। ऐसे बांग्लादेश में भी ऐसे बड़ी बड़ी नदी है, लेकिन छः सात घंटा भी लगता है पार लगाने में। ऐसे नदी पार लगाने के लिए, जाने के लिए अब सब नाव भर के बड़े नाव हैं, उसमें बहुत यात्री बैठे हैं। भगवत वर्षा लेकर के चलते हैं। बहुत पहले की बात है, नाव में ही एक मतलब चलने का साधन था। तो उसमें एक नाव में एक साधु बैठा है, वो भी बैठा है, जा रहे हैं। बीच दरिया में जब नाव पहुँची तो आधी तूफान अब भयंकर दिखने में आया दूर से, जैसे अब बादल छा गया है, अब जैसे भयंकर के अमंगल के सूचना देखने में आ रहा है। अब हवा बहने लगी, नाव हिलने लगी, हैं, नाव हिलने लगी। आप बीच दरिया में तरंग, और हवा में ना तरंग, बड़े बड़े तरंग खिलता है उस समय, छलांग छलांग करके तरंग आकर के नाव में पानी घुसना शुरू कर दिया। आप भीतर में जितने यात्री थे सब चिल्लाना शुरू कर दिया, चिल्लाना शुरू कर दिया, कोई उपाय नहीं। मृत्यु भय सबसे बड़ा भय, ये संकट सबसे बड़ा संकट। माझी कहते आप लोग हिलना डोलना नहीं, हिलना डोलना नहीं, जैसे आप बैठे रहो, एक भगवान को पुकारो, और कोई रास्ता है नहीं बचाने का। अब पानी, हवा भी ऐसे बह रही है और पानी छलांग छलांग करके नाव में घुस रही है पानी। अरे साधु बाबा पहले तो चुपचाप बैठे थे, अब साधु बाबा के मन में क्या आया, कमंडुल में करके पानी नदी से भर रहे हैं और नाव में डालना शुरू कर दिया, ऐसा करके। जितना जल्दी वो पानी, जितना छलांग मार के तरंग के आघात से जब पानी भरना शुरू हो गया, और वो बहुत जल्दी करके और पानी भरना शुरू कर दिया, जैसे नाव को डुबाना है, ऐसे उद्देश्य। सब बोले अरे सब देख रहे हैं जी, ये तो पागल है, नाव में पानी घुस रही है और यह और पानी घुसा रहा है, पानी डाल रहा है, ये तो महापागल, कौन क्या किसका बात कौन सुनेगा। उस समय मृत्यु संकट, मृत्यु का सबसे बड़ा भय। इतना में क्या हुआ, ऐसे एक संकटापूर्ण अवस्था में ना जाने प्राकृतिक दुर्योग, ना जाने कौन भगवत शक्ति कैसे आकर के, कैसे संभव नहीं है, असंभव। इस नाव डूबना था, लेकिन नाव डूबी नहीं, नाव डूबी नहीं। धीरे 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 वातावरण शांत हो रहा है, धीरे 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 बादल हट गया, सूर्यदेव उदित होकर जैसे हंस रहे हैं, जैसे जैसे कह रहे हैं तुम लोग से हमने बड़ा एक मजाक किया। <laughs> और सब भी आश्वस्त हो गए हैं। अब नदी में नाव में तो पानी घुस गया। अब अब साधु बाबा क्या कर रहे हैं? अब वो पानी उठा करके अब नदी में डाल, उल्टा कमंडल के पानी उठा करके आप डाल आप सबका क्रोध गया वो साधु बाबा के ऊपर। अब तो अस्वस्थ हो गए ना, आप मरेंगे नहीं, आप तो आप अस्वस्थ हो गए हैं। सब साधु बाबा के ऊपर एकदम एक साथ। ये पागल है, माथा खराब है, ये दिमाग खराब है, नाव में पानी घुस रहा घुस रहा था और उस समय पानी घुसा रहा था, है? इसको फेंको यहाँ से, उठा के फेंक दो पानी में। कोई गाली गालो जो जिसका मन चाहे बहुत कुछ कह रहे हैं। बोलते थे कोई सुनता नहीं है, बहरा है, मौनी बाबा है, मौनी को फेंको पानी में, दुष्टो, आप कोई जरूरत नहीं, आप पानी को फेंक रहे हैं नदी में। तो साधु बाबा उठ के ठाड़े हो गए हैं। आप लोग हमारे ऊपर क्यों नाराज हो रहे हैं? बोले नाराज नहीं, आपके ऊपर बड़े खुशी है, बड़े प्रसन्न हो रहे हैं। आप नाव को डुबाना चाहते थे ना, इसलिए हम लोग बहुत प्रसन्न हैं आपके ऊपर। बोले देखिए आप लोग क्यों ऐसे गलत चिंता कर रहे हैं, हमने कुछ नहीं किया। बोले ना आपने कुछ नहीं किया, आपने नाव डुबा रहे थे बस, आपने और कुछ नहीं किया। बोले ना ना ऐसे नहीं, सुनिए, मैं ना प्रभु की इच्छा के साथ अपनी इच्छा को मिला रहे थे। जब देख रहे हैं प्रभु चाहते हैं नाव डूब जाए, हम देख रहे हैं अब तो नाव डूबेगी, अब किसी कीमत पर नाव तो अब रुकना मुश्किल है, प्रभु की इच्छा नाव डूबेगी। हम सोचते हैं भाई नाव जब प्रभु की इच्छा तो हमारी इच्छा भी प्रभु की इच्छा, चलो प्रभु की सेवा करते करते मरो, चलो नाव को डुबाओ। तो हम प्रभु की इच्छा से इच्छा मिला दिया, चलो नाव डूबना चाहिए, प्रभु तुम्हारी इच्छा पूर्ण हो, प्रभु जब तक दम रहे हम तुम्हारी सेवा करेंगे, तुम्हारी इच्छा पूर्ण करेंगे। आप देखते हैं प्रभु की इच्छा नहीं नाव डूबे, आप भी माँ जी बेचारा तो इसका जल भी हम थोड़ा फैला रहे हैं, ये बात है, हम प्रभु की इच्छा से इच्छा मिला रहे हैं। इसको कहते हैं शरणागति। अपना इच्छा नहीं, इच्छा भी, इच्छा भी समाप्त हो, दृष्टा बन जाते हैं। जब शरणागत होते हैं ना तब दृष्टा बन जाते हैं। हर स्थिति में देखते हैं प्रभु की इच्छा। हाँ। यह है शरणागति। शरणागति माने ये नहीं, हम लोग शरणागति कैसे है हम लोग उनका मंदिर में जाते हैं दो केला लेकर के, प्रभु हम तुम्हारे शरणागत हैं, शरणागत हैं प्रभु, प्रभु हमको बचा लो प्रभु, हमारे कन्या की शादी नहीं हो रही, बेटा का ये दिमाग खराब है, अपने पति का जो धंधा पानी अच्छा बढ़िया होने है वो नहीं रहा, ऐसे करके लिस्ट लगा देते हैं दो केला दे करके, और कहते हैं प्रभु शरणागति शरणागति। लो, इसको ऐसे शरणागति नहीं होती है। शरणागति माने आपने को बेच देना, बेच देना माने अपना गाय को तुम दूसरे को बेच दिया, बेचने के बाद जैसे उसके भरण पोषण के लिए तुमको चिंता करने का कोई अधिकार नहीं, क्यों तुमने बेच दिया।
तुम ये नहीं कह सकते भाई आपको हमने गाय बेच दिया, तुम पानी पिलाते नहीं हो, धूप में ठहरा करके रखते हो, भाई ये तो उचित नहीं, ये तुम्हारा अधिकार नहीं, क्यों तुम गाय बेच दिया? अपने को जो बेच दिया वो भी ऐसे दृष्टा बन जाता है, तुम्हारी इच्छा है। जब विपत्ति आती है उसमें भी हंसते हैं, चलो ये भी इसमें कोई मंगलमय सूचना है, तुम्हारी इच्छा, चलो प्रभु तुम्हारी इच्छा, उसमें घबराते नहीं, चलो प्रभु तुम्हारी इच्छा। कोई शुभ समागम होता है उसमें हर्षित नहीं होते हैं, क्यों जानते हैं ये भी प्रभु के, ये भी आगंतुक है। दुखेशु अनुद्विग्न मना सुखेशु विगत स्पृहा वीतराग भय क्रोधा स्थित धीर मुनिरुच्यते। ये है साधन। दुख आने से घबराते नहीं, सुख आने से सुख को आदर नहीं करते, क्यों? दोनों झूठा है, हैं, ऐसे है ना। तो इसको कहते हैं शरणागति, है ना। तो ये जो हम उपासना, जो हमारे माधुर्य उपासना पद्धति, इसके प्रधान है समर्पण। है, ये कृपा से ही एकमात्र राधारानी की कृपा से ये स्वरूप प्राप्त करके वो निवृत्त निकुंज शिवा प्राप्त करना संभव नहीं तो। और इसमें तो बहुत सारे परीक्षा आएगी, हाँ, ऐसा नहीं तुम कितना निष्प्रिय निर्लिप्त हो देखेंगे। पहले तो भौतिक पदार्थ हो, उसमें भी जब साधक रुचि नहीं लेते हैं तो आएगी अष्ट सिद्धि नवनीत अष्ट सिद्धि सिद्धियाँ, अनिमा लघिमा गरिमा प्राप्ति प्राकम्य वशित ईप्सित जत्र काम बसायित्व, ये सब अष्ट सिद्धियाँ हैं, सिद्धियाँ आएगी। तो अब देखेंगे उसमें भी नहीं है। अनिमा माने अनुपरिमाण होने का क्षमता, अनुपरिमाण माने वायुमंडल में अनुपरिमाण होके विराजमान हो जाएंगे। लघिमा वायु जैसा हल्का हो जाने का समर्थ, गरिमा विशाल पर्वत जैसे हो जाएंगे। प्राप्ति मन जो चाहे वही वस्तु आ जाएगा, हम जो चाहेंगे अभी जो इच्छा, ये इच्छा मात्र वो वस्तु हमारे सामने हाजिर हो जाएगी। ये सब सिद्धियाँ हैं, ऐसा है ना। तो ये भी, ये भी वो प्रेम प्राप्ति में बाधक है। एक सिद्धि भी पकड़ लिया तो मान लो उसको प्रेम प्राप्ति होना संभव नहीं है, है ना। ये तो कसौटी में दिखा जाएगा ना, ऐसा थोड़ी होता है। तब जाकर के वो प्रेम प्राप्त करना है, तब जाके भगवान कहते हैं अहं भक्त पराधीन अस्वतंत्री बुद्धि, जो मैं भक्त का अधीन हूँ, मेरा कोई स्वतंत्रता नहीं। भक्त प्रेम में हमको इस तरह से बांध लेते हैं। स्पृह निर्लिप्त ऐसे भक्त है जो कुछ चाहते नहीं है। दुनिया कहते हैं हमको दो, हमको दो, हमको दो, और भक्त कहते हैं प्रभु हमको कुछ नहीं चाहिए, तुम ले ले लो, हमारा तन लो, मन लो, हमारा धन लो। भक्त कहते हैं ले ले ले, हाँ, संसार कहते हैं देव देव देव, और भक्त उल्टा तद विपरीत।
हाँ। संसार रोते हैं, हमको कुछ मिला नहीं, हमको कुछ मिला नहीं, हाय हाय हमको ये नहीं मिला, ये नहीं मिला, हाय हाय हमारे ये नहीं वो नहीं है। और भक्त तो रोते हैं, हमने तो कुछ दिया नहीं, हमने तो कुछ दिया नहीं, अभी हमारा अहंकार है, अभी हमारा अंदर स्प्रिया है, अभी हम, अभी हमारे अंदर वासना है, है नहीं, थोड़ा सा लेश मात्र है, उसके लिए साधक रोते हैं। वो रोते हैं हमने दिया नहीं, क्या दिया नहीं ना, हमने समर्पण किया नहीं। है, है, दोनों विपरीत। है। दुनिया भोग्य वस्तु पा करके खुशी होते हैं, हैं? भौतिक वस्तु भोग्य पदार्थ पा करके खुशी मनाते हैं, और साधक भक्त भोग्य वस्तु दृश्यमान वस्तु प्राप्त करके वो भयभीत हो जाते हैं, प्रभु बचा लो, बचा लो, प्रभु बचा लो, देखो हमको मान प्रतिष्ठा प्रभु ये धन संपत्ति ये सब विषय आकर के हमको घेर रहे हैं, प्रभु हमको बचा लो, बचा लो प्रभु, ये विषय से हमको बचा लो, बचा लो, वो भय पाते हैं। हैं, हैं। संसारी लोग जो वस्तु प्रार्थना करते हैं, कामना करते हैं, और वो वस्तु साधक के लिए भीति के कारण भय पाते हैं, भय पाते हैं। हैं, हैं। मान सम्मान प्रतिष्ठा धन दौलत सुख समृद्धि भोग्य पदार्थ, हैं, और साधक ये सब देख करके भयभीत हो जाते हैं। प्रभु बचा लो, प्रभु बचा लो, प्रभु बचा लो, हमको माया हमको घेर रहा है, प्रभु हमको बचा लो। कैसे हृदय ना, तब ना ऐसे थोड़ी भक्त हो, हम जैसे होने से थोड़ी भक्त कहलाएगा। भक्त बहुत है ना। तो महाप्रभु जो वस्तु देने के लिए आए हैं वो वस्तु कृपा करके इस कलियुग में जो राधा कृष्ण जुगल प्रेम रस निर्जास निवृत निकुंज भवन में राधा कृष्ण जो विलसित अवस्था में जो प्रेम निर्जास जो रस माधुर्य जो चरम परिणति जो आस्वादन करते हैं, वो आस्वादन मंजरी को कराते हैं। ये मंजरी बाप उपासना जो कि राधा रानी कृपा करके मंजरी को ये रस आस्वादन कराते हैं। उनको अपने प्राप्ति का कोई इच्छा नहीं, सुख प्राणी पाने की कोई इच्छा नहीं, ए, ए, सिर्फ उनके एकमात्र उद्देश्य कायमन वचन से राधा रानी की प्रसन्नता। हमारे राधा रानी कैसे प्रसन्न हो जाएंगे, उनकी सुख समृद्धि, उनकी सेवा ही उनकी एकमात्र उद्देश्य। ऐसे ये मंजरी उपासना महाप्रभु देने के लिए आए हैं। तो महाप्रभु विराजमान है अभी जगन्नाथपुरी में।
जगन्नाथपुरी में सनातन गोस्वामी विराजमान है। आप महाप्रभु तो आए हैं जगन्नाथपुरी में, उधर दक्षिण भारत भ्रमण करके, उत्तर भारत वृंदावन आदि धाम पर्यटन करके, काशीपुरी आदि दर्शन करके तत्सहित समस्त भक्त वृंद को, समस्त जनसाधारण को शक्ति संचार करके, सबके भीतर चेतना सत्ता को जागृति करके भगवान लौट रहे हैं जगन्नाथपुरी में। आप महाप्रभु विराजमान है, लेकिन आप सोचते हैं हम तो यहाँ है, आप जनसाधारण के लिए, वो प्रेम प्रदान के लिए ये कर्म कौन करेगा? हम जब आए हैं तो पूर्ण रूप से ही ये प्रेम जगत में इस तरह से इसको देना जरूरी है। ये महाप्रभु की इच्छा। तो महाप्रभु नकुल ब्रह्मचारी के भीतर साक्षात आविर्भूत होकर के इसको कहते हैं आवेश अवतार, आवेशित तो होते हैं। जो बंगाल में उस समय नकुल ब्रह्मचारी महाप्रभु के परम प्रिय भक्त विराजमान है। तो अचानक नकुल ब्रह्मचारी के भीतर महाप्रभु के वो आवेश, मैं वही हूँ, मैं वही हूँ, वही हुंकार, आहोई सात्विक विकार, अष्ट सात्विक विकार, अश्रुकंप सेद, वैवर्ण स्तंभ मूर्छा प्रलय, ये अष्ट सात्विक विकार। तो कोई कोई सोचते हैं भाई ये तो महाप्रभु में हम लोग देखा है, ये ढोंग ढांग होगा शायद, हैं, ये तो कुछ दिखावा होगा शायद। तो कोई कहते ना दिखावा नहीं भाई, दिखावा होने से अश्रुधारा ऐसे बह रही है, ऐसे ही हुंकार ऐसे, फिर क्या ऐसी दिव्य दृष्टि शक्ति कह देते हैं तुम्हारा ये होगा, तुम्हारा ये होगा, जाओ तुम ये करो, वास्तविक ऐसा हो जाता है। अब हजारों लोग आ जाते हैं, जिसके तरफ देखते हैं, जिसको स्पर्श करते हैं, वो भी इस तरह से हा कृष्ण हा कृष्ण बोल के रोदन करते हैं। हम्म? बोलो श्री कृष्ण चैतन्य बोलो, जय goursundor बोलो, हाँ, मैं वही हूँ, मैं वही हूँ। हाँ, तो बहुत सोचते हैं तो भाई कोई तो ऐसे भी नास्तिक भी हैं जो भी देखते हुए भी मानते नहीं है, है ना। 1996 में एक बार गणेश जी ने दूध पिया था। ये सारा भारत में, एक जगह नहीं, पूरा भारत खंड में नहीं कोई पर्टिकुलर एक विग्रह दूध पिया था, ऐसे नहीं।
सारा भारत में जहाँ हो सभी अपने परीक्षण करके देखें। देखें सत्य कि नहीं, कोई भी जाके वो भी दूध दे रहे हैं, वो दूध पी रहे हैं। चो चो करके दूध नहीं है। उसमें वीडियो में भी देखा है, बहुत तो बहुत तो वीडियो किए हैं, बहुत तो दिखाए हैं, पेपर में आए हैं। एक भक्त तो नास्तिक था, वो उतना मानते नहीं थे। हमारे एक जन, जान पहचान, वो बम्बई के एक भक्त थे, उनका फैक्ट्री था। वो विश्वास नहीं है, वो गए हैं देखने के लिए। और स्वयं आँख से देख करके इतना खुशी हो गए, फैक्ट्री छुट्टी कर दी उस दिन। जाओ सब छुट्टी, आनंद करो। हमने सही देखा। क्या हुआ? किसी ने माना? किसी ने माना जो भगवान सत्य है? नाइनटीन नाइन्टी सिक्स की बात है। हम उस समय चंद्र सरोवर रहते हैं। हाँ, ऐसे। तो ऐसी ही बात, बहुत हम जैसे नास्तिक है, देखते हुए भी विश्वास नहीं है ना। तो नकुल ब्रह्मचारी इस तरह से महाप्रभु का प्रकाश ये वहाँ से पूरा बंगाल में प्रचार हो गया। जगन्नाथपुरी में महाप्रभु विराजमान है, लेकिन नकुल ब्रह्मचारी के शरीर में महाप्रभु के प्रकाश विद्यमान देखने में आया है, वास्तव सत्य है। तो हजारों हजारों लोग जा रहे हैं और सब बता रहे हैं तुम्हारे ये बीमारी है, ये बीमारी है, ऐसा है तैसा है, जाओ ठीक हो जाएगा, ये हो जाएगा। वो दिव्य दृष्टि दिव्य दृष्टि आने से वो शक्ति आ जाती है ना। तो शिवानंद सेन महाप्रभु के तो प्रेमी भक्त हो, बहुत प्रेमी। शिवानंद सेन सोचे भाई हम तो महाप्रभु से हमारे इतना अंतरंग है, ये कैसे महाप्रभु पे दूसरा आविर्भाव हो गया नकुल ब्रह्मचारी हैं। चलो हम थोड़ा सा देखेंगे, इस तरह परीक्षण करना जरूरी है। चलो भाई। तो नकुल ब्रह्मचारी के वहाँ एक दिन शिवानंद सेन महाप्रभु के प्रिय पार्षद शिवानंद सेन वो गए हैं। गए उनसे मिलने नहीं गए हैं, एक पेड़ के नीचे बैठे हैं, जो हमको बुलाएंगे हमारे नाम से और हमको बुलाएंगे तब जानेंगे जो ये वास्तविक महाप्रभु के ये आविर्भाव है, और हमारे जो इष्ट मंत्र है वो भी बता देंगे, तो जाकर हम मानेंगे, नहीं तो हम ऐसे मानने के लिए तैयार थोड़ी हैं। हम हर बार जाते हैं महाप्रभु से मिलने के लिए जगन्नाथपुरी, और यहाँ कौन जगन्नाथपुरी के कौन महाप्रभु यहाँ आ गया, मन में संदेह हो गया। और महाप्रभु के विशेष पार्षद होने के कारण थोड़ा सा ऐसा तो भावना तो होती है, जहाँ महाप्रभु के विशेष संग में रहते हैं, यहाँ दूसरा एक महाप्रभु आ गया, सुनने में से थोड़ा सा विश्वास करने में भी तो थोड़ा सा हम्म। लेकिन हजारों हजारों लोग जाते हैं, कहते हैं कि नहीं, उनके जो देखते हैं उनको ऐसे ही अश्रु कंप पुलक और ऐसे दिव्य शक्ति और ऐसे भी हैं जिसको जो कह देते हैं वही हो जाता है, जा तेरा कल्याण हो जा, कल्याण हो जाता है, तेरा प्रेम हो जा, वो प्रेम प्रकाशित हो जाता है उनके अंदर।
है ना? तो सुन करके शिवानंद सेन आए हैं, आकर के पेड़ के नीचे बैठे हैं। इतने में नुकुल ब्रह्मचारी एक जन कहते हैं, जाओ वहाँ पेड़ के नीचे बैठे शिवानंद शिवानंद सेन, उनको बुलाओ, जो ब्रह्मचारी जी तुमको बुला रहे हैं, हैं। तो एक जन अनजान व्यक्ति हो गए, भाई यहाँ शिवानंद सेन कौन है? शिवानंद सेन, शिवानंद कौन है? शिवानंद कहते हैं यहाँ तो भाई हमको कोई जानता नहीं है। तो बोलते हाँ मैं ही हूँ, क्यों, क्या बात है? नहीं ब्रह्मचारी जी आपको बुला रहे हैं। तो बात तो सही है, आए हैं, नज़दीक आए हैं। संदेह करते हो? तुम्हारा चार अक्षर गौर गोपाल मंत्र तुम्हारा मंत्र है, ये तुम्हारा इष्ट मंत्र है, संदेह मत करो, देख लो। तो जाके चरण में पड़ गए। जब महाप्रभु देखो वहाँ बैठे, यहाँ पर आवेश, इसको कहते हैं आवेश अवतार। एक अंश अवतार, एक कला अवतार, एक स्वयं अवतार, एक आवेश अवतार। आवेश अवतार माने कोई भी जीव में भगवान कभी भी प्रकट हो सकते हैं, वो करके उनके अलौकिक शक्ति प्रकाश करके भगवत्ता प्रकाश कर सकते हैं। ये भगवान ऐसे कर सकते हैं, इसको कहते हैं आवेश अवतार। वो अवतार है नहीं, लेकिन उनके भीतर आवेशित होकर के भगवान अपने भगवत्ता को प्रकट करने में समर्थ है। वो अचिंत शक्ति है ना, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम, इसलिए भगवान सब कुछ कर सकते हैं। कोई भी प्राणी के अंदर वो भगवत्ता को प्रकट कर सकते हैं। हाँ, प्राकृतिक शरीर में इच्छा, भगवान की इच्छा, भगवान कर सकते, भगवान कर सकते हैं, ऐसे है। तो फिर जाकर के शिवानंद सेन प्रणाम करके, स्तुति वंदना करके, पूजा करके, एकदम गदगद हो करके फिर शिवानंद सेन गए हैं। शिवानंद सेन गए हैं। आप दूसरा साल जाएंगे जगन्नाथपुरी, हर साल चतुर्मास करने के लिए वहाँ जाते हैं। तो इस बार भी जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं जगन्नाथपुरी। सब भक्तवृंदो अधीर आग्रह लेकर के इंतज़ार करते हैं कि कब चतुर्मास समय, क्योंकि महाप्रभु रहने नहीं देते हैं। तुम लोग गृहस्थी हो, गृहस्थ छोड़ करके यहाँ आकर के ऐसे रहना उचित है नहीं, तुम्हारा घर संसार है और गृहस्थ धर्म पालन करो। गृहस्थ धर्म पालन के साथ साथ तुम इस तरह से अपने कर्तव्य कर्म पालन के साथ साथ धर्म प्रचार करो, धर्म आचरण करो, धर्म रक्षा करो, धर्म शिक्षा प्रदान करो, है ना। ऐसे महाप्रभु उपदेश किए हैं। कोई गृहस्थी को भगवान महाप्रभु कभी उपेक्षा नहीं किए हैं। गृहस्थ आश्रम में रहकर महाप्रभु के ज़्यादातर पार्षद थे सब गृहस्थी, ऐसे नहीं जो गृहस्थी में रहकर भगवत भक्ति होती नहीं, गृहस्थी में रह करके वो प्रेम प्राप्त कर नहीं सकते। गृहस्थ में रह करके संसार से मुक्त होकर के भगवत प्रेम प्राप्त कर नहीं सकते। ऐसे एक धारणा साधारणतः गृहस्थ में देखने में आता है एक दुर्बलता, वास्तविक एक महान अज्ञानता। ये एक महान अज्ञानता। हम तो कहते हैं भाई गृहस्थी वैरागी दोनों झूठा है, गृहस्थी भी झूठा है और हम त्यागी ये दो ये भी झूठा है, दोनों झूठा है। गृहस्थी है अज्ञानता और हम वैरागी है ये अहंकार घमंड, दोनों झूठा मिथ्या है। हम तो इससे ऊपर है, हैं, है ना। गृहस्थी में रहकर कोई कोई आते हैं जब बाबा हम तो गृहस्थी हैं, क्या गृहस्थी में रह करके हमारा भजन हो सकता है? गृहस्थी में रह करके क्या हम परम मंगल साधन कर सकते हैं? क्या गृहस्थी में रह करके स्त्री कुटुंब परिवार इनके अंदर रह करके क्या हम प्रेम भक्ति प्राप्त कर सकते हैं? हमारे मानव जीवन हम सफल कर सकते हैं? ऐसे प्रश्न। वास्तव में भजन पीछे करना, हम तो कहते हैं पहले गृहस्थ आश्रम में जो गृहस्थी हैं वो पहले अपने मन से ये भावना को संपूर्ण रूप से हटा दो, हम गृहस्थी हैं ये शब्द ही हटा दो, एकदम साबुन से धो के आउट कर दो, हम गृहस्थी नहीं है, सीधा बात। शरीर हमारा गृहस्थ में रहता है, ठीक है, स्त्री पुत्र कुटुंब है, लेकिन ये हमारा नहीं, ना हम गृहस्थी हैं ना गृहस्थ में रहते, गृहस्थ हमारे शरीर संबंधित जो भी है ये हमारा है, ना हम शरीर है ना शरीर संबंधी वस्तु हमारा है, दोनों झूठा है। तो पहले भजन पीछे करना, गृहस्थ में रह करके जो परम मंगल साधन करना चाहिए, करने के लिए प्रयत्न करते हैं, नाम जप करते हैं, बहुत है नाम जप खूब करते हैं, गृहस्थ में रह करके बहुत चार चार पाँच पाँच छः छः लाख नाम करते हैं, हमारे संपर्क में है, है ऐसे। लेकिन जड़ कहाँ है जानते हैं? हम गृहस्थी हैं, फंस गया वहां, फंस गया वहां, बस वहां से मुक्त होना संभव नहीं है। पहले उसको हटाओ, हम गृहस्थी हैं, हम गृहस्थी हैं, पहले उसको हटा दो, हम गृहस्थी नहीं है। अरे गृहस्थी तो हम जन्म लिए हैं, मातृ जठर में आने का बाद संसार में जब आए तब हमारे संबंध हुआ संसार से, पहले माँ से संबंध हुआ, माँ ने परिचय कर दिए तुम्हारा बाप है, फिर और संबंध करा दिए भाई है, फिर आगे आया एक कोई स्त्री के साथ हमारे नए जानते नहीं है कहाँ से आई है, कौन आए हैं, उससे हमारा संबंध हमने मान लिया इसका, ये हमारी स्त्री है, ठीक है, हम जानते नहीं है आगंतुक कोई आए हैं उनके शरीर में एक नए जीवात्मा आए हैं, संबंध लेकर के हमारे पुत्र बन, माँ के पेट में तभी हम जानते नहीं है पुत्र है कि कन्या है, तुम्हारा है तो तुमको जानना चाहिए ना पुत्र है कि कन्या है।
तो क्यों जानते नहीं हो? जब धरित्री में आया तब हाँ ये मेरा ये मेरा पुत्र है। तो सब यह आगंतुक है, ये पहले था नहीं, पीछे रहेगा नहीं, विश्व में दृश्यमान आगंतुक, ये संबंध पहले था नहीं, एक दिन रहेगा नहीं, विश्व में आगंतुक संबंध ये जाएगा ज़रूर। आया है जो जाएगा ज़रूर, राजा रंग का और फकीर। ये जानना, जान करके इसमें ज़्यादा मोह नहीं रखना, बस मन से हटा दो, हम गृहस्थी हैं, हम तो ठाकुर जी के हैं, ठाकुर जी हमारे हैं, बस ऐसे भावना, हम राधा रानी के हैं, राधा रानी हमारी है, बस ये जान लो और मान लो, हाँ, बस मान लो और जान लो तो तुम्हारा भजन हो गया। जब तक तुम्हारी ये भावना जब रहेगी, मैं गृहस्थी हूँ, मेरा पुत्र है, कन्या है, मेरी है, बस अपने को बाँध रहे हैं, एक सीमित तो हम बाँध रहे हैं, सीमा रेखा दे करके एक विभू आत्मा को, भगवत सत्ता को, जो अचिंत शक्ति समन्वित भगवत कृपा समस्त पूर्ण शक्ति निहित है हमारे भीतर, वो उन्हीं की सत्ता, लेकिन उसको हमने इस तरह से एक संकीर्णता, मानसिकता आवरण के द्वारा उसको ढाक करके हम उपासना करके यहाँ से मुक्त होना चाहते हैं। बंधे तो हैं, हम खुद ही बंद करके फिर हम साधन के लिए चेष्टा करते हैं। पहले ये हटा दो मन से, जान लो हम शरीर नहीं, शरीर संबंधी वस्तु है, हाँ संसार में है, स्त्री पुत्र कुटुंब है, ठीक है, ये तो प्रभु के देन है, लेकिन ये हमारा नहीं, इससे हमारा संबंध नहीं, बस तो तुम्हारा भजन हो जाएगा, हाँ, तुम्हारा भजन हो जाएगा। और हम त्यागी है, ये भी अहंकार है। कौन सा वस्तु संसार में तुमने त्याग किया है, कौन सा वस्तु तुम्हारा है तुमने त्याग किया? भाई त्याग करते हैं कौन सा वस्तु जो हमारा है, हमारा जो नहीं है उसका हम कैसे त्याग कर सकते हैं? तो ये दृश्यमान जगत में कौन सा वस्तु हमारा तुम्हारा है बताओ? तुमने त्याग किया, घर तुम्हारा नहीं, मकान तुम्हारा नहीं, स्त्री पुत्र तुम्हारा नहीं, तुमने त्यागी बन गया, फकोटिया। अरे ये शरीर तक तुम्हारा नहीं, क्या तुम त्यागी मानते हो? ये शरीर तक तुम्हारा नहीं, ये भी धोखाबाज है, ये भी छोड़ना पड़ेगा। हाँ, तुम त्यागी अभिमान करते हो तो ये भी अहंकार है, ये झूठा है। हम त्यागी है ये झूठा, हम गृहस्थी हैं ये झूठा, दोनों झूठा, दोनों अलग। तुम भी जो हो हम भी वही हैं, तुमसे भी जो संबंध प्रभु का हमारा भी वही संबंध है। बस तुम अज्ञानता से बंध गए, हम संसारी हैं, हम अहंकार से बंध गए, हम त्यागी साधु है, ये है फलाना है, दोनों <laughs> झूठा बंधन, झूठा मोह, झूठा ममता, ये बात है। तो महाप्रभु इस तरह से गृहस्थी को भी बहुत कृपा की है, सबको कहें तुम लोग गृहस्थ में रहकर इस तरह से तुम लोग उपासना करो, भजन करो, इसी में तुम्हारा परम मंगल है। हैं। एक बार महाप्रभु शिवानंद सेन के जो भांजा है श्रीकांत सेन, वो एक बार अकेला चले गए। अकेला चले गए, जा करके महाप्रभु के सानिध्य में रहे हैं। तो महाप्रभु कहे तुम जाके बंगाल में सबको कह दो इस वर्ष नहीं आ जाए हमारे यहाँ, इस वर्ष हम बंगाल चले जाएँगे, नवद्वीप उधर जाएँगे, जाके हम मिलेंगे। सब कह दिया। तो इधर सब आए हैं, वो श्रीकांत सेन, श्रीकांत सेन आ करके तो इधर समस्त प्रचार कर दिया। हम्म, जो महाप्रभु इस बार आएँगे, हाँ, महाप्रभु इस बार आएँगे। सुन करके तो सब बड़े आनंद में एकदम निमग्न हो गए। महाप्रभु आएँगे, महाप्रभु आएँगे, महाप्रभु आएँगे, सब कब आएँगे, कब आएँगे। फिर खबर हुआ जब महाप्रभु पौष महीना में आएँगे, पौष महीना, हाँ, पौष महीना आ गया। तो महाप्रभु रोज ही शिवानंद सेन और जगदानंद प्रातःकाल उठ करके ही घर सफाई करके नहीं आज आएँगे महाप्रभु, सफाई कर रसोई करते हैं, ये करते हैं, बड़ी सुंदर इंतजार करते हैं। दिन बीत जाता है लेकिन आए नहीं। फिर रोते हैं, पीटते हैं, आते नहीं महाप्रभु, बहुत दुखी हो गए हैं। तो ऐसे दिन बीत गया, जैसे शबरी इंतजार करते थे रामचंद्र जी, जैसे उनको गुरुदेव दीक्षा देकर के कहे गए थे, शबरी तू चिंता नहीं करना, तेरे को कितना भी घृणा करे सब, हैं, तो चिंता नहीं करना, राम जी तेरे को दर्शन देंगे, तेरे को कृपा करेंगे। हैं। ऐसे गुरु तो चले गए गुरुदेव शरीर छोड़ के, और शबरी तो जानती नहीं है, अल्प उम्र, रामचंद्र आएँगे शायद आज आ जाए, आज गए, आज के दिन गए, शायद आज आ जाए। ऐसे प्रतिदिन प्रतिदिन द्वार पर बैठ करके इंतजार, जो शायद राम जी आ रहे हैं, आ जाएँगे राम जी आ जाएँगे, काल नहीं आए आ जाएँगे। ए, राम नाम जपते हैं, ए, जय राम जय राम जय जय राम सीता राम जय राम जय जय राम। और देखते हैं बार बार ये राम जी आ रहे हैं, कभी तो चल करके देखते हैं राम जी आएँगे, राम जी आ रहे हैं, काल नहीं आ जाएँगे। फिर संध्या हो जाती है, फिर रोती है बैठे बैठे, आज तो आए नहीं, तो चलो काल आएँगे, काल जरूर आएँगे। ऐसे इंतजार शायद कोई साधक ऐसे इंतजार, हम तो कहते हैं प्रभु ऐसे इंतजार मत कराओ, प्रभु ऐसे इंतजार किसी को मत कराओ, ऐसे इंतजार मत कराओ। बालपन गया, जवानी गई, पूर्णावस्था गई, वृद्धावस्था आ गई, एक एक दिन इस तरह से, एक एक दिन गिन गिन के, एक एक क्षण, एक एक पल राममय चिंता।
चिंता करते हो? राममय चेष्टा, आ जाएँगे, काल नहीं आए, आ जाएँगे। कभी तो गाती है, कभी नाचती है, राम आएँगे, आ जाएँगे काल। वही पक्षी, वो पक्षी को देखे, अगर वो पक्षी मान लो अभी उड़ गया तो जानेंगे राम जी आएँगे, नहीं उड़ा तो राम जी नहीं आएँगे। वो एक शियाल जा रहा है, अगर हम मुड़ के हमारे तरफ़ देखेगा तो जानेंगे राम जी आएँगे, अगर नहीं आया तो जानेंगे राम जी नहीं। माने हर चेष्टा में राममय चेष्टा, कुछ नहीं, प्रकृति नियम। एक कौआ अभी का का किया तो ज़रूर जानेंगे राम जी आएँगे। कौआ का का कर और नाचना शुरू कर, राम जी आएँगे, राम। माने प्रकृति के साथ एक अपने इच्छा को मिला करके अनुग्रह निग्रह ऐसे चिंतन करके कभी दुखी, कभी हंसती है, कभी रोती है, है ना। ये राममय चेष्टा देखो। राम लोग क्या करते हैं, क्या कौन सा इंतजार करते हैं, हैं? आज के दिन क्या इंतजार किया, किसके इंतजार में बैठे थे सुबह से लेकर रात तक? दुनियादारी की चिंता, दुनिया सुख, इंद्रिय भोग्य विषय में चिंता, बस। और कहते हैं हमारे प्रति कृपा नहीं, कृपा नहीं, है ना। ऐसे इंतजार किए राम जी। शबरी के उपाख्यान बड़े अद्भुत। ऐसे करते करते अंतर्मना हो गई, धीरे धीरे अंतर्मना अंतर्दशा में प्रवेश कर गई। फिर जाकर के भीतर में देखते राम जी आए हैं, राम जी की सेवा कर रहे हैं, साक्षात राम जी दर्शन दिए, जाके राम जी के चरण धो, अंतर जगत में ये ऐसा होती है। इसको कहते हैं ध्रुवानुस्मृति। ये भी साधक के एक अच्छी स्थिति है, जिस स्थिति में जाकर के ध्रुव, ये साक्षात दर्शन नहीं, एक स्मृति, ऐसे स्पष्ट स्पष्ट स्मृति आती है हृदय में, जैसे साक्षात ठाकुर जी आ गए, बस हम धन्य हो गए, बस हमारी साधना पूर्ण हो गई, आप मिल गए, ऐसी भावना। <laughs> वृद्धावस्था, तब जाके एक दिन राम जी आए हैं, तब तो रोती रोती आंधी हो गई शबरी, रोती रोती आंधी हो गई। और अंतर्दशा में वृद्धा अंतर्दशा, वृद्धावस्था, बालपन से लेकर के वृद्धावस्था तक राम जी के इंतजार, एक एक पल एक एक क्षण रो रहे हैं, बस वहाँ शांत समाहित तो अंतर्दशा में प्रवेश कर गए। राम जी शबरी शबरी सुन नहीं रहे हैं अंतर्दशा में। ऐसे फिर तो राम जी कृपा किए, फिर शबरी के हाथ पे हाथ हस्त प्रसारण किए हैं, दिव्य दृष्टि खुल गया, राम जी का दर्शन किए, ऐसे ऐसे बहुत सुंदर कहानी है शबरी उपाख्यान, बड़े पवित्र, बड़े निर्मल, बड़े सुंदर, बड़े अंतःकरण को शुद्धिकरण के लिए बड़े सुंदर एक जीवन चरित शबरी उपाख्यान, बड़े अच्छा लगता है। लेकिन हम कहाँ हैं, कब कितना चिंता किए हैं, कहाँ तक कहे बहुत अश्रु बहाए हैं ठाकुर जी के लिए। कितना अश्रु बहाए हैं संसार के लिए तो कितना अश्रु बहाते हैं। ठाकुर जी के लिए कितना बहुत अश्रु बहाए हैं हम जो पाना चाहते हैं इतना सहज। ऐसा ही वो इंतज़ार कर रहे हैं, राम जी महाप्रभु आएँगे महाप्रभु आएँगे, आए नहीं। इतना में क्या हुआ, नौक ए, उनके नाम है नृसिंहानंद ब्रह्मचारी। नृसिंहानंद ब्रह्मचारी, ये नृसिंह मंत्र में सिद्ध थे महाप्रभु के पार्षद एवं दिव्य दृष्टा। हाँ, वो आए हैं, आकर के सुने हैं यहाँ महाप्रभु आएँगे ताकि कहते हैं क्या बात है, हैं? आप लोग कितना उत्कंठित व्याकुलित तो देखते हैं क्या बात है। नहीं महाप्रभु आएँगे बोल करके अभी तक तो आए नहीं महाप्रभु, पौष माही तो अंत होते जा रहा है। नकुल ब्रह्मचारी ध्यान में बैठ गए। नकुल ब्रह्मचारी कहते ये नृसिंहानंद ब्रह्मचारी, हाँ, उनका पहले नाम था प्रद्युम्न ब्रह्मचारी, फिर जाकर के नृसिंह मंत्र में सिद्ध होने का कारण साक्षात नृसिंहदेव कृपा किए हैं, तो उनका नाम है नृसिंहानंद ब्रह्मचारी। ध्यान में बैठ गए हैं, महाप्रभु से बात हो रही है। महाप्रभु कहते हैं हम आएँगे, हम अभी तीन दिन दो दिन में हम नवद्वीप होकर के फिर हम आएँगे वहाँ, उनके लिए कहना हम आएँगे। कहते हैं हाँ महाप्रभु आदेश किए हैं, महाप्रभु आ रहे हैं, अभी नवद्वीप होकर के फिर आएँगे वहाँ शिवानंद सेन की वहाँ आएँगे। आएँगे तो भोग बनाए हैं बड़े सुंदर, बड़े तीन भोग बनाए हैं। एक भोग हैं, एक भोग बनाए हैं नृसिंह भगवान के लिए, एक भोग जगन्नाथ के लिए और एक भोग महाप्रभु के लिए। महाप्रभु के लिए तीनों अलग अलग भोग, तुलसी पत्ता देकर तीनों भोग लगाए हैं। दर्जा बंद कर दिए हैं। नृसिंहानंद ब्रह्मचारी कहते हैं सब दर्जा बंद कर दो, महाप्रभु आएँगे। ध्यान लगाए हैं। आप देखते हैं नृसिंहानंद ब्रह्मचारी देखते हैं जो महाप्रभु आए हैं, प्रसाद पा रहे हैं, तो दर्जा खोल के देखते हैं महाप्रभु तीनों भोग खा गए, पा गए तीनों, नृसिंह भगवान का भोग, जगन्नाथ का भोग, अपना भोग। तो नृसिंहानंद ब्रह्मचारी कहते हैं वर्षा आ रही है, हैं? हाय हाय प्रभु, तुमने तो जगन्नाथ तुम हो, तुम एक ही हो, कोई बात नहीं, लेकिन हमारे इष्ट नृसिंहानंद नृसिंह प्रभु भगवान, उनके भोग भी आप खा गए प्रभु, हमारे प्रभु तो अब उपवास रहेंगे, हैं, महाप्रभु हंस रहे हैं, हैं। तो शिवानंद सेन ये भी आए हैं, और जगदानंद भी आए हैं, लेकिन उनको एक आभासित हुआ जब महाप्रभु आए हैं, लेकिन तीनों भोग पा गए हैं, ये तो देख रहे हैं, लेकिन और साक्षात रूप में तो वही नृसिंहानंद ब्रह्मचारी का दर्शन दिए हैं और वहाँ से चले गए हैं। फिर जा कर के आप क्या करेंगे, अब नृसिंह भगवान के उपासक है, अपने इष्ट भूखे रहेंगे, तब बोलते हैं अब क्या करें। जो महाप्रभु जी है वो भी तो नृसिंह भगवान एक ही है, भगवत तत्व है, परतत्व एक ही है ना। तो फिर भी अपने इष्ट इष्ट में निष्ठा होने का कारण कि हमारे इष्ट भूखे रहेंगे, ऐसे भावना है। इस कारण नृसिंहानंद ब्रह्मचारी फिर भोग बनाए, बना करके फिर भोग लगाए और महाप्रभु पाए। फिर शिवानंद को आके महाप्रभु कृपा किए, जो तुम चिंता नहीं करना, हम आए हैं, हम प्रसाद पाए हैं, तुम चिंता नहीं करना। इस तरह से महाप्रभु सबको कृपा करके फिर महाप्रभु तो चले गए और निस्संगानंद प्रभु भी उसके बाद चले गए। फिर आगे हम लोग काल चलेंगे, फिर महाप्रभु क्या लीला करते हैं।
अखंड हरिनाम का जाप कैसे हो सकता है?
अखंड जप, अखंड जप करो तो जप करने से तो जप होगा।
बीच बीच में जैसे।
ये तो इतना जल्दी है, इतना मन में चिंतन कर लिया अखंड जप इतना सहज थोड़ी है। ये तो अभ्यास करते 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 फिर ऐसे अभ्यास हो जाता है, फिर अखंड जप चलता है। अभ्यास करना पड़ता है। जैसे हम भूल जाते हैं, हम रास्ते में चलते हैं या बैठे हैं, हमारा मुंह बंद नहीं होना चाहिए। नाम चल रहा, नाम चल रहा, ऐसे चल रहे हैं, नाम चल रहा, खा रहे हैं, नाम चल रहा, ऐसे अभ्यास करते करते फिर वो जा कर के अजपा हो जाता है। जब अजपा हो जाता है तभी जा कर के अखंड नाम संभव है। और इस स्थिति में तो वो तो अजपा हो गया माने तो उसको सब प्राप्ति हो गई, तो बाकी क्या रह गया, इतना सहज नहीं है। लेकिन कलियुग में सबसे सरलतम उपासना पद्धति महाप्रभु कहते हैं, उठिते बसिते खाइते शुइते যথা তথা नाम लय देशकाल नियम নাই सर्वसिद्धि है। उठते बैठते खाते सोते जहाँ तहाँ जैसे तैसे अच्छा लागे ना लागे मुख में अखंड नाम रटने का चेष्टा करना चाहिए। बस खा रहे हैं पी रहे हरे कृष्ण, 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 ऐसे ऐसे अभ्यास। जब भूल भूल तो जाएंगे, भूल जाने के साथ साथ जब याद आ जाए अरे हम तो हमारा मुंह तो बंद है, चलो शुरू करो, फिर शुरू कर दिया। ऐसे अभ्यास करना पड़ता है, भूल तो जाएंगे ही, लेकिन हाँ बोलिए।
गुरुदेव भगवान, जैसे अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण का।
साथ प्राप्त था, मगर फिर भी माया ने उनको घेरा हुआ था। उसके बाद श्री कृष्ण भगवान ने उनको उपदेश दिया तो माया का जो है प्रकाश उनको हुआ, अर्जुन को।
कुछ को।
भगवान श्री कृष्ण का साथ था उनके पास, मगर फिर भी माया ने उनको घेरा हुआ था, उनको अपने सगी संबंधी नजर आ रहे थे, सब कुछ नजर आ रहा था। उसी प्रकार क्या है कि मैं भी प्रातः स्मरणीय परम पूज्य श्री प्रेमानंद गोविंद शरण जी के पास जाता हूँ और साधु बात मिल रहा है, मगर अभी भी माया ने इतना घेरा कुछ समझ नहीं आता। और मुझे चिंता इसी बात की है कि कल अगर मुझे साधु समागम प्राप्त नहीं होता तो मेरे दिल में ये ना रहे कि मैं वहाँ बैठा भी हुआ था, उनका समागम भी था, मगर मैं वहाँ से कुछ ग्रहण नहीं कर पाया। तो मेरे जीवन कल्याण के लिए मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि मुझे भी कृपया थोड़ा सा प्रकाश दिखाइए।
देखिए, गुरु तो हर समय साथ है, गुरु सिर्फ़ पर्टिकुलर एक फिगर नहीं है, वो तो एक सोर्स है। वहाँ से शक्ति के जो प्रकाश हमको दिखता है, लेकिन गुरु शक्ति सर्वव्यापक है। हर जगह आप घर में रहते हैं, वहाँ भी मान लीजिए वो आपके गुरुदेव आपके साथ विराजमान है, ऐसे मान, ऐसे अवश्य मान लीजिए, ये कल्पना नहीं, सत्य है। फिर जाके गुरु चरण आश्रय करके आप जो साधना कर रहे हैं उसमें तत्पर रहिए। फिर गुरु कृपा से आप धीरे धीरे, ऐसे नहीं कि एक दिन में निकाल जाएँगे, दो दिन साधना करके हम इससे मुक्त हो जाएँगे, दो दिन साधना करके ही हम समस्त विकार से मुक्त होकर के वो निरापद भूमि में पहुँच जाएँगे, ये तो संभव नहीं है। इसके लिए तो साधना, साधन चेष्टा में तत्पर रहना ही पड़ेगा। जब तक हम वो निरापद भूमि में पहुँच नहीं रहे हैं तब तक हमको साधन में तत्पर रहना पड़ेगा। एक नंबर। दो नंबर, गुरु चरण को आश्रय करके, गुरु उपदेश को मान करके फिर हमको साधन में तत्पर रहना पड़ेगा, तब जाके जरूर निकल जाएँगे। क्योंकि हमारे जो पूर्वज हैं इस तरह से निकल गए हैं तो हम भी अवश्य निकल जाएँगे ऐसे। है, ठीक है ना? हाँ।
आपने कह दिया तो निकल जाएँगे।
<laughs> जरूर निकलेंगे, क्यों नहीं निकलेंगे? जो साधन में तत्पर है, जिसके मन में एक बार ये वासना जागृति हुई है कि हमको राधारानी के चरण प्राप्ति करनी है, तो अवश्य वो निकल जाएँगे। अगर ऐसी इच्छा जागृति हुई तो। आप जो हम, हमारे जो बाधा, हमारे मन में जो नाना प्रकार विकार, ये तो रहेगा ही। एक पेड़ काट दिया, काट करके काली अब जल करके लकड़ी करके चलो चलो रसोई करो, वो थोड़ी रसोई होगा, वो फुस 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 जो बुझ जाएगा कि उसमें रस है ना। अरे सूखने दो ना, तब तो जलेगा, सूखा नहीं पहले ही जलेगा कैसे भाई? हाँ एक बात है, पेड़ काट गया, अब उसमें नया करके फिर जीने का कोई संभावना है नहीं। ऐसा ही गुरु चरण आश्रय कर लिया, गुरु कृपा प्राप्त कर लिया, अब नया करके वासना उद्गम नहीं होगा, लेकिन हमारे जो पूर्वकृत संस्कार, हमारे भीतर जो वृत्तियां हैं, वो तो थोड़ा सा असर दिखाएगा ही ना, वो तो कच्चा है ना। अब कच्चा पेड़ काट दिया, उसको फाड़ करके तुम आप काली रसोई करना शुरू कर दिया, भाई रसोई करो, वो तो जलेगा तो नहीं, तो पुस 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 धुआं निकलेगा। क्यों वो सूखा नहीं है? सूखने का मौका दो, फिर ऑटोमेटिक वो सूख जाएगा।
भैया भैया कह रहे हैं आपके श्रीमुख से निकल गई तो अब संदेह नहीं रहा।
संदेह तो रहना ही नहीं चाहिए, इसमें क्या संदेह है? गुरु कृपा।
आते ही क्लियर कर दिया तो आपने जो बात किया।
<laughs> जय जय श्री राधे।